चैत्र नवरात्रि में गलती से भी मत खरीदना ये चार चीजें, वरना हो जाओगे कंगाल। सनातन धर्म में चैत्र नवरात्रि का खास धार्मिक महत्व माना जाता है। होली के बाद आने वाले इन नवरात्रों के साथ ही गर्मी का भी आगमन हो जाता है। मान्यता है कि चैत्र नवरात्रि में मां दुर्गा से जो चीज भी मांगो वह पूरी हो जाती है। इस बार चैत्र नवरात्रि के पर्व 9 अप्रैल से शुरू हो रहे हैं और इनका समापन 17 अप्रैल को होगा। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक चैत्र नवरात्रि में सभी सनातन धर्मियों को कुछ खास नियमों का पालन जरूर करना चाहिए, अन्यथा जीवन में बड़ा नुकसान हो सकता है। इन नवरात्रों में कुछ चीजों को खरीदने की शास्त्रों में मनाही की गई है। ऐसा करना नकारात्मक ऊर्जा के आह्वान का प्रतीक बन जाता है। तो आइए आपको बताते हैं कि आपको चैत्र नवरात्रों में कौन सी चीजें नहीं खरीदनी चाहिए। उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि मां दुर्गा का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। तो आइए जानते हैं चैत्र नवरात्रों में कौन सी चीजें नहीं खरीदनी चाहिए। नंबर एक, चावल नहीं खरीदना चाहिए। ज्योतिष शास्त्रियों के मुताबिक नवरात्रों के दौरान चावल खरीदना से परहेज करना चाहिए। आप चाहें तो इस पर्व से पहले या बाद में चावल खरीद सकते हैं, लेकिन नवरात्रों में चावल खरीदने से नवरात्रों में मिलने वाले पुण्य भी नष्ट हो जाते हैं। नंबर दो, इलेक्ट्रॉनिक सामान ना खरीदे। चैत्र नवरात्रों के दौरान किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदना उचित नहीं माना जाता। मान्यता है कि इस दौरान इलेक्ट्रॉनिक चीजों की खरीद से कुंडली में ग्रह दोष लगता है, है। साथ ही उस सामान के खराब निकलने या नष्ट होने की आशंका बढ़ जाती है। नंबर तीन, लोहे का सामान ना खरीदे। जब तक नवरात्रे चल रहे हों तब तक लोहे के सामान की खरीदारी करना शास्त्रों में विधि सम्मत नहीं माना गया है। ऐसा करने से घर में धन संपत्ति की कमी होने लगती है और परिवार आर्थिक तंगी के दुष्चक्र में फंस जाता है। नंबर चार, काला कपड़ा ना खरीदे। ज्योतिष शास्त्रों के मुताबिक चैत्र नवरात्रि में काले रंग के कपड़ों की खरीद करना अच्छा नहीं माना जाता है। काले रंग के कपड़ों से नकारात्मक ऊर्जा आकृष्ट होती है और बने हुए काम बिगड़ने लग जाते हैं। लिहाजा संभव हो तो इस पर्व के दौरान काले कपड़े खरीदने से बचना चाहिए। चैत्र नवरात्रि में न करें ये काम। मान्यताओं के मुताबिक चैत्र नवरात्रों के दौरान कुछ चीजों का किया जाना भी वर्जित है।
इन दस दिनों के दौरान व्रत रखने वालों को सुबह सूर्य निकलने से पहले ही उठ जाना चाहिए। इस दौरान बच्चों का मुंडन संस्कार भी वर्जित रहता है। नवरात्रों में सिर के बाल कटवाने और नाखून काटने की भी मनाही है। इस दौरान शराब, बीड़ी, सिगरेट और मांसाहार का सेवन भी पूरी तरह वर्जित है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।